नमश्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शोला और 17 मार्श के आपकी राशी के महाराशी फलके भारे में सबसे पहले दोस्वों इनकावी अश्मे बर्तिदे है या फिर रेनोर्शरी है आप तो दोसों वीडियो को बिलकुल ही मीशना करें और शुरू सुलेकर अंत तक जरूरू देखें तो दोसों वीडियो केंप में बहुत यची उपाई हैं उजिने आप करके इन दोजनों को और भी ज्यादा लाब कारी बना पाएंगी उच्छे पहले दोसों यदि आप चैनल पर नए हैं तो दोसों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश करके और पॉश लेट कर दें तो यह दोसों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गर्हों की स्थिकी बारे में शब्सब्से पहले दोसों वह दिन बुद्वार का दिन रहेगा शुल पच्छ की 133 रहेगी और दोसों इस दिन पंखा नामकार नक्षत रहेगा वह दोसों दिन योग की करें तो दोस्तों दृति नमाख शुभयोग और शुन नमका शुभयोग रहने वाले हैं रावकल के शमय दिन दोपर के 12 बचकर 35 मद चले कर दोपर के 2 बचकर 5 मद रहेगा दोस्तों ध्यान रहे आप यह रावकल के शमय में कोई भी शुब और महत्मुन काने को भूल से भी करें और दोस्तों चैनल माई दिन शुभ राशी पर शुभयोग प्रयारम हो जाएंगे और दोस्तों दिन रहे कर शाम के तीन बचकर 34 मद रहेगा और दोस्तों चैनल माई आकरी दिन में शुभ राशी को प्रांत करने राशी में शंचार कर जाएंगे तो आई दोस्तों से इशाद बात करते हैं दोपनों की जगरहों के सितिधी है और चंदर मंग की गोचर है आपकी राशी पर पर्वहों लेकर आती हैं आए दोस्तों बात करते हैं पूरी विश्थार से दोस्तों ये शमे करियर एवंग सिक्षा के लिए शमे काफी अनुकूल नजर आ रहा है क्योंकि गुरु आपके प्रयाशों को समर्थन परदान करेंगे दोस्तों ये शमे हलाकि उनके लिए कठिन समय होगा जो जातक मांश्टर डिगरी या फिर उच्छे स्थरिय सिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं दोस्तों आपका पूरा प्रयाश प्रिजनों को बहुत सारी सुविदाएं उप्तप्त कराने में रहेगा दोस्तों ये शमे नेगेटिव के ये अगर बात करें तो कोई बड़ा निवेश करने के लिए शमे अनुकूल नहीं है आपको नोक्री या फिर अन्निकारणों के चलती मांसिक तनाव रह सकता है दोस्तों यश्मे उच्छ अधिकारी या फिर पिता के साथ आप वैचारिक तोर पर मद्वेद होने की शमाना भी बन रही है इस कारण आपको मांसी तौर भी रह सकता है केवल दोस्तों गुरू का तोड़ा शयोग रहेगा वो भी शिर्फ आई के मामले में दोस्तों इन दिनों में आपको भागे का शाथ मिलने का शमय भी रहेगा कुछ परिस्ततियां बिना किसी प्रयास के आपके पक्ष में भी बन सकती है जो आप करना या पाना चाह रहे थे वो दोस्तों यश्च में आपको सुलब याने मिल भी सकता है दोस्तों यश्मी आपको विपरित परिस्तोतियों में भी अपने लिए कुछ शकारतमग परिणाम मिलेंगे बसरते दोस्तों आप अपने यश्मी में महनत को बनाई रखें आपको अध्यात्मिक परगती करने के अच्छे अवसर भी प्राप्त होंगे दोस्तों यस में आपके करियर को लेकर बात करें तो करियर के लिए आशे यस शमय आपको सफलता दिनाने वाला शमय भी रहेगा आप अपने टार्गेट को असानी से पूरे कर पाएंगे लेकिन दोस्तों आपको मेहनत करनी होगी दूस्तों यस्ट में आप वयपार में और वहां सेलातिस में अत्यंत सावधानी परतें आर्थिक जोकिम उठाने के लिए या फिर कारीचित में नई परियोग यस्ट में ना करें वे दोस्तों यश्च में आपकी लव लाइब को लिकर बात करें तो प्यार में मान कर चलिए कि पांचों उगलियां घीमे होंगी तो यह तो हुवी प्यार की बात लेकिन यदि आप शादी सुदा है जीवन साथी के साथ कोई तनाव वाले सिती भी बनेगी आपको इनका ध्य जीननार रखना है और अपने प्रेमिय के साथ नम व्यार करें अपने वानी पर यस्च Myanmar मधूरता रखें कोई तो ऑपको घूत को बात अर्भी सकती है दोस्तों यसमीं आप जोडों में कोई पुरासा की को निसे साथानीर maltकें वहें सब्सक्र Speed Shervation a which is पशली से सम्मनित कोई रोग होने की शंभावना भी बन रही है दोस्तों यश्च में आप स्वास को लेकर सावधनिया बरतें दोस्तों यश्च में अगर आप कारी छेतर में ज्यान प्राप्त करेंगे तो आपके लिए कोई भी कार और विलम विना अवरोध को पूरा करना नमगम रहेगा शोपे के कारियों पर अपनी उर्जा और ध्यान को फोकस करने के लिए आपका जो गुनगान वा जाजयकार यश्च में हो सकता है मालकों के साथ चर्चा के संकेत भी होंगे दोस्तों यश्च में कारे स्थल में अपने शाथियों और लोगों को लक्ष की औ और आप प्रयों धिक करेंगे दोस्तों यश्च में आपकी पारिवर्यक जीवन को लेकर बात करें तुब दोस्तों इन Дिनों में आप प्रेमी के साथ किसी भी होयां शायक मामले को साधा करने से बचें आप अपने पसंदीदा विश्यों पर उनके साथ सर्चा करके संतूष्टी महसूद करेंगे एक रोमेंटिक रात आपका बेश्वरी से इंद रोमें इंतजार करेंगा गिनेस जी की भवश्वानी है दोस्तों यश्च में आपकी आर्थिक सिधी की बात करेंगे तो दोस्तों यश्च में आप एक उधार मनदसा में रहेंगे अपने आजपास के लोगों के गुनों की आप कदर करेंगे दोस्तों आप उन्हें एक फिल्म दिखाना या फिर रात के एक भवल लंच पर ले जाने का फैसला भी ले सकते हैं दोस्तों यश्मे नाचों, गाओं, खुशियां मनाओं, एक बढ़ियां दिन, आपका जो किस्मत में लिखा हुआ है, यदवी, आपको एक श्मे में कई चीजों में भाग लेने भी यश्मे पड़ सकता है, आप असानी से सभी कार्यों को पूरा भी कर लेंगे, आपका अच्छा महसुस करते हैं, यदि आप किसी से उधार वापस मांग रहे थे, और अब तक वो आपकी बात को टाल रहा था, तो दोस्तों यश्मे जो है, बिना बोले ही आपको पेशान लोटा सकता है, इन दुनों में घर को सजाने श्वालने के अलावा, बच्चों की जरुत पर भी आप ध्यान दें, बच्चों के बिना घर, आत्मा के बिना शरीर की तरह है, दोस्तों यश्मे आपके इमंदारी और जिंदा दिली प्यार में जादू की तरह ताकत डाल सकती है, दोस्तों यश्मे आपको पतार लग सकता है, कि आपके बोश आपसे इतने रुखे प लेकिन ओफिस के किसी काम के अचानक आ जाने के कारण आप एशा करने में भी शफल नहीं हो पाएंगे दोस्तों यह में थोड़ा कोसिस करें इसे दोस्तों यह में आपके विशे सभी समयों में से एक समय महत्पुन समय सावित हो सकता है दोस्तों यह में आप अच्छे पारेवर जुवन के लिए नहने के जल में काले तील, काले सर्शों के दाने डाल कर जो है अस्टान करने से आजो आपका पारेवर जुवन है यह में बहुत ही अचार हेगा दोस्टों यहश में आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्टों आपको बता दें अगर आप कर्ज से पैशान है तो दोस्टों यहश में आप सफेद रुमाल लें पांच गुलाब के फूद एक चांदी का फत्ता थोड़े से चावल गुड ले लें मंदिर में जाकर दर्जा उतर जाए फिर इन शब को ले जाकर बहते जल में परवाह कर दें यह परतिक्रिया शोमवार को करनी चाहिए जया दोस्टों अगर इसे जो है विश्णु लक्षमी की मुर्ति के शामने किया जाए तो दोस्टों और भी अच्छा होता है तो दोस्टों इसे आप कम से कम साथ सोमवार जरू करें यह आपके लिए बहुत ज़्यादा बहाग इशाली होगी यह दोस्तों और शादे दूस्टों और शादे जानकारे के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक शेर करना ना भूलें धन्यवाद